बगाव बगाव सबको शकल देखिए जो ही ओबने आए हो रहा है तुम अंदर कहा जा रहा है रूप अंदर जाना ही चल बार कर रहा है चलो यहां से चलो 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 ममी ममी पार से में कि क्ली कि बेटा तुमने बहुत अच्छा चाग दिया अधिनम टे चोक्रान यहांक पर फिर होने करता हैं थो कि और देखता से नहीं है वेडहिए थैथ चल दरा कि था तेरे पास सीधे गाउन चला जा एक करते हुए खेती कर चुप चाप जा सर आप मुझे नीचा दिखा रहे हां हम दोनों अभी तो मिलें आप कौन मैं को नहीं को जानते नहीं है मैं जब तक हीरो नहीं बन जाता तब तक गाउन नहीं जाओंगा यह चैलेंज ह प्राइब में तक सब टाइटी आफिश सही से जाएगा टैन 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 थाटी यह का सपिगन सहां मुझे यह सी मैं मैं आप्टेन नहीं कर शक्ति हैं यह क्या है आप नहीं जानती है कठाल आपनी क्या बोला था पेट पेशा बढ़ा कठाल से करेंगे तो बाई ने पर करते हैं इसके टुपले टुपले करके घुमाते हैं है अरे तू मेरे तीछे क्यों आ रहा है मेरे घर तू भी खाना खाएगा चल जा और सुन वो लेड़ी आर्टीस रहे ना उस तरफ मत जाना चल जा जाना सरसर नमस्ते चांस आहिए तो मेरे अब मैं खाना खाने जा रहा हूं यह मेरा दोस्त आप से चांस मुनाएने के लिए आया था कि नहीं यह पूछने आया हूं यह इसको एक कमीना दुपारा मिला तो जान से मार जूँगा जाओ ए चल जल दी अरे यह इसको गाली को दे रहा है पता मैं यहर को समझ में नहीं आ चल निकल यहां से निकल वापस मत आना कि आप goof खुड़ का करें आर्टिस्ट पेमेंट के लिए घर में शूटिंग के लिए खेध बेश दिया है प्रिंटर पबिस सिटी के लिए सारे जयावर बिग अरे अरे बैश दि क्या हूं लेकिन वह एक फिल्म नहीं बेच पाया तो फिर आप दूसरी फिल्म क्यों शुरू कर रहे हैं तभी तो तुम से पैसे मांग रहा हूं न डिस्टिबूशन खूद करेंगे वो शेर की पूश पकड़ने वाली कहानी हाँ वही कहानी अगर छोड़ दिया तो भी खता हम नहीं यह लड़का आपके पास चांस मंगने आया था अरे यह कौन है और इसको तो काफी लोग डूड रहे हां सब आया थे क्या कौन आया था अरे सुभा एक लड़की डूड़ती वाई थी इसको लड़की कब आई थी बस दस बज़े आई थी दस मिलट पहले वो फोटो तो क्य यही है वो हाँ हाँ यही तो है लड़की जो उसको ढूड़ना है थी हाई अंकल को रख कर दे दूंगा चेहरा आज ही पढ़ाएगा शादी होए लोगों को अंकल नहीं तो क्या हस्बंड कहते हैं लेकिन कुछ भी कहो तुम ना सिप्ली सुपा हो सही वक्ते आया हो सुहाग रात है तो यह तो ही से पहली रात कहते हैं अंदर जाके देख सब पता हो जाएगा तो तो तुम्हारे बीबी के साथ मेरे सुहागरत होगी पहले बेकार की डावड बंद कर अंदर जा करके सुहागरत किसके साथ है पता चल जाएगा सर चल जाएगा करेक्ट आठ बचकर बीस मिनिट पर मोहरत है थोड़ा ध्यान से हां तू थोड़ा भी नहीं डरना मुझे याद करके मेरे जैसे ही सुवागरात मनाना चल जाओ चलिए मुझे दिखाईए अपना जोश अभी आपका कत्रपर ना कि तुम्हें जक्यों बोलती हो अरे भाई सु कोई गलती नहीं है ब्रोकर ने मेरी शादी हुई है कहकर मुझे घर दिलाया है यह उनर जो है मुझे बताए बगर आपके साथ सुवागरात का अरेंजमेंट करके रखाया है सच में इसमें मेरे कोई गलती नहीं लेकिन आप को ने जी तुम यहाँ पर कैसे और आरे यहां क कि उनर ने हमारी फर्स नाइट की अरेंजमेंट भी कर दी है सुहागरात मनाएंगे और नहीं तो क्या अब क्या करेंगे अम लोग देखो मैं जो कह रही हूं ना ध्यान से सुनों इस फ्लेट के उनर की नजरों में हम दोनों पती-पत्नी है इसलिए हमें साथ मिलकर रहना ह अरे आ रहा हूं बच्चे की जान लोगे क्या हूँ पर दिश्टर्वेंस हमारे घर में होने वाली यह पहली सुहागरात है ना इस कॉलनी वालों को हमेशे याद रखने के लिए एक चोटा सा अरेंजमेंट किया हूँ तुझा अपना काम कर जाना यह अच्छा फोटो लेन है अलो है तुझे है यह सब क्या कर रहा है श्री राम केबल तीवी वाला हूं सर आपके सुहागराद के वीडियो राइट सेनों ने हमको बेच दिया सर जीहां सर अब आपकी सुहागराद का हैव टेली कास्ट यह पूरी कॉलनी देखी कि सर ब्लॉक बहुत अच्छा बनाय है युटर लौत यह पूरी है अच्छेत एक्टर मैना ही मेरे जीवन का लग्षा मेरे सपनों के लिएolor जितना हो सकता हूं कितने में सेहन कर सकता हूं इसलिए मेरे जीवन के लक्षी के इच के इसे भी पर इस त्थितम ना हो तो भी ठीक्रहेगा मुझे समझने की कुशिश करो यह क्या हो रहा है? अब डिरेक्टर को क्या जौब दूँगा मैं? एक तो हीरो नहीं आ है, प्रोडूसर मुश्किल से तेया है अर्टिस्ट बनने आ है तो इसे ही कास्ट कर सकते है तुम सिलेक्ट हो गए हो यार, यू आरोगे मुझे ओके कर दिया अरे तुम्हें फिल्म लाइन के बारे में मालूम नहीं है क्या अब तुम ओके हो गए हो आओ मेरे सार चलो अच्छा ये बताओ तुम्हारी जेव में कितना है जी वो यह लोगी कल सुभा तुम्हें आजाना कल ही अरे कल सुभा यहां शुटिंग शुरू हो जाएगी सब्सक्राइब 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 यूण मेरे जेव से पचास रूपे और निक falou एडल जेव करो किराय के लिए पर पूर मैं पदल जाओगह हुआ क्या कार्तेक तो ह्यूर बन मिया? ये सच है क्या मेरे मन पूह सिय हो रही है क्या कारता यहां नेक्ट प्लानिंग क्या है डांस्मास्टर की डेक्ट मिल गई है सर कॉस्टम भी साइनल है नमस्ते सर फाइटिंग सीने सर गोल कॉंड़ों प्रमिशन का हो गया हाँ हो गया नमस्ते अंटी तु यहां क्यों बटा है चल उट चल उट चल यहां कड़े रहे ना इसको भी खाना दे थोड़ा और दो ना है चल जा परवाने हीरो बनने तक बरदाश्ट कर लेंगे करभ कर तेरे पास कहार्ड वो किस लिए चाहर नियहें काम नहीं कर सब्सक्राइग को तो में अच्छा तुम हीरो हो रहा इघकिक खानी वाला हीरो हो आहीं ने किस ने कहा तुमें कि तुम हीरो हो सर आप़ ने तुका ता कि मैं हीरो हूं मैंने मैंने कब लुट असल में स्टूडियो में एंक्री कर से मिली निकल जो यहांसे घर चाएसे बाट उन फोटोस को देखिये हमारा कार्तिक शिवा फिल्म का नागर जुन लग रहा है रहा है जो इसे देखिए अनाड़ी kव्के कर्म चीनजिवी ज़सा दिख रहा है हाँ हाँ सिटी में इसे सिनेमा के लिए भेज दो तो बड़ा हीरो बन जाएगा जी अब ही आज के सामने की चड में दावड की शुरुवार्थ होने वाली है जिसमें काजुगली से कार्तिक का और उनके साथ ही है तो दूसरी तरह से पेरु गली से रितिक और उनके साथ ही बिल्ला और शेर की तरह दावड लगाने के लिए तैयार है देखते हैं कौन जितना है अजितना है कट्टू की खेती करने वाले गाउंवालू तुम्हें से वैसा कोई है जो इसके साथ डांस कर सके कोई है की नहीं कांड रे यह जाना पर मैं जाओंगा तेरे और मेरे प्यार के बीच में वो हरी ब्रह्मा भी आ जाएगा तो तुम्हें और तुम्हें प्यार को पाए ना चोड़े ना प्राब्लम प्रिया कल रात मैंने तुम्हें चिक चाक शिखाया था आज मैं तुम्हें कबटी सिखाऊंगा इसका क्या करूं सर एक उपर पहनने को बोलो दूसरा नीचे पहनने को बोलो आपका बहुत अच्छा टेस्ट है सार देखो मैं आदे घंटे के लिए सीन के बारे में सुचने जा रहा हूं कोई डिस्टम निकरेगा आर्टिस का सेलेक्शन डायरेक्ट होगा हाँ दीदी पहली फिल्म है अपने गाव में शूटिंग है कौन हीरो है कोई नया लड़का लगता है नया हीरो फिल्म में काम करने के लिए बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था कार्ति उससे भी जाकर कोशिश करनी चाहिए ना इस कोई भी साइड डोलो तो मेरा लड़का नहीं करेगा वो हीरो है हीरो का तो सेलेक्शन हो गया ना सेलेक्शन हो तो क्या हुआ कार्तिक उससे इंप्रेस करके रहेगा पांच अली पांचों की पतने क्या है तू और तूने मुझे पर हसने की जुर्रत कैसे की राक्षुस की प्राउरुति जैसा मैं या फिर तेरा पती है रुस्तम्तोर्ड व्यापार करने के बहाने हमारे देश में आकर हमीं लोगों को लूटता है मैं तुझे काट काट कर तेरे टुकडे टुकडे करकर पेज पेज करके हमारे देश का मैं तुझसे बदला लेने वाला हूँ सब्सक्राइब आजा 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 सर सर मेरी एक्टिंग कैसी लेगी अरे अरे असी खुलना इस इस सिनेमा में चोटा रोल करोगे क्या नहीं नहीं सर हीरो बनाए है हाँ सर तुम है भाई तू जड़ा इधर तू आजा आजा अश्या बनाने क्लिक में ही बिला था क्या क्या है क्या है पिता जी इसने देवा डारेक्टर को किन्डेप किया है वह अच्छा अद्मिय इस लिए बच गया अगर वो पुलिस कंप्लेन करता तो पुलिस वाले इसकी खाल उतार लेते और यह में हीरो बन कर दिखाऊंगा है है तुम्हारे जैसे लोग हीरो बनने वाले हैदराबाद में गली-गली में घूम रहे हैं अपने अर्मानों का गला में अपने हाथों से नहीं खोड़ सकता अपने लक्षे को पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ छी यदा कहीं का तू तबरे ट्रोंवी आखोड़ि है कर लें ह। इसका तो काम हो गया ले और हैपमकृ और हैं कार्ठी कर्डिक कर्द्रिक करनी कर्तिफाल करे जार्टिक कर्द्रिक का थे रिए पर् इसका तो काम हो गया यार डिदे मुझा फिल्स इस्टेट्यूट मोस qinaza Cheikh driž क्या हुआ करतिक इंस्ट्टिट में जॉइंट होने के लिए पचास हजार रुपे चाहिए पचास हजार फिता जी से चाहे के लिए दस रुपे मांगता हूं तो वो भी नहीं देते हैं मुझे तो फिर क्या करोगे इस चन्न में तो अक्टर नहीं बन सकता मैं जो कहता हूं वो सच होता है मैं बोल रहा हूं ना गारेंटी के साथ तो हीरो बनेगा फेस्टन कर जरा तू बोलेगा तो सच होगा क्या हालो मैं आओ के मैडम इस गाव में कोई होटल है क्या होटल चाहिए लिए अरे नहीं रहे नहीं रहे नहीं खाने के लिए खाने के लिए खाने के लिए होटल चाहिए ना मैडम स्टूपड इस गाव में स्टे करने के लिए कोई होटल है क्या जितना पैसा लगे का दे दू मेरा नाम चरित्रा है तीवी चैनल में काम करती हूं मैं कॉंसेप्ट पर काम कर रही हूं इस गाउं में कुछ दिन रिसर्च करने आई हूं प्लीज वन मिनट मैडम मेरे बाइब सुनना तुझे हीरो बनाने के लिए गनलक्ष्मी आई है कि अधर पास आई है कितना भी खर्चा हो वो देना वाट यस अधर तुझे है वो गाउं में चौद्रिय आपका मंगला है ना था जा इस तीन महिने तक नहीं आएंगे घर बसातेंगे घर बसाने का मतलब वहां ठहरा के उससे पैसे ले लेंगे इसे के लिए टाइज फैमिली अधर टॉट्चिंग वेट नतिंग एल्स वो क्या है अरे उसके सारे पैसे हड़ाप लेंगे ओ जो की तर मली का करेंगे अपहल मुझे मारा ये सब मुझे अजिव सम्में मैंनेज कर लूँगा सुनो तू से लेके पूरे गाव में गुमा चिनेमा दिखाने लेजा कद्द मैं मैंनेज कर लूँगा हालो मेडम होटल मिल गया मेरा फ्रेंड कार्तिक है आपको लेजाकर होटल दिखा देगा है चलिए यह मेडम यह एक दम फॉइस्टर होटिल जैसा है तुम्हारी मानो कामनाय पूरी होगी जो चाहिए वो मिलेगा यह यह गाना नहीं काते अच्छ दुसरा गाना सासुमा कहा हो तुम जल्दी से आ जाओ ना आप आरती लीजिए चलिए क्या है यह सब मतलब शास्त्र के हिसाब से आरती लेने के बाद थालियों में कुछ पैसे रखने पड़ते हैं ओ ऐसा है क्या है ऐसा ही है आजाई आजाई चलिए यहां सोला जीलो में फाइस्टार होटेल बोले तो यही है पूरा सूपब है असल में सीजन में रश और वेराइटीज इतनी होती है कि वो माहुली अलग होता है यह तो बंगले जैसा लग रहा है मतलब यह गाउं है ना तो यहां के सारे होटल होमली होते हैं ओ आज़े बेडरूम देख लीजिए अ है जिल चलना जैओ अभाई बहुत अच्छा है लेकिन मैं यहां नहीं रहूंगी है जाकर रोकना उसे मैं अच्छा कह रही है और पिर जा भी रही हो नहीं जाओंगी त तुम्हारा स्टाफ कहा है स्टाफ मतलब काम करने वाला काम करने वाला यह है ना मेडम यह कपड़े तुम कौन हो मैं मैं यहां का मैंनेजर हूँ ओके गाइस मैं बहुत टायर हो गई हूं एक घंटे के बाद अच्छी सी कॉफी बना कर ला ना हूं प्लीज यार मुझे हीरो बनना इसलिए मैं वाच्मैन हूं बनना ही पड़ेगा प्लीज यार हूं हूं ठीक है करेंगे ना थैंक्स यार अब खाना पकने वाला चाहा है कि प्लीज मां के गुजरने के बाद पिताजी को आप भी खाना बना कर खिलाते थे तो मैं क्या करता खाना बनाने वाला होने के वाद मेरे हांट बनाया हूँ खाना खाते थे वह एक्स्पीरियंस आपकी वेस्ट कर रहे हो आप बस 15 दिन मेरी हल्प कर दीजिए येरो बनने तो जुट बोल रहा है ऐसी बात है तो अभी ला सकता था नहीं हूं आज से मैं तिरा कुक हूं कहाँ खाना बनाना है बता स्काटेक मैडम कॉफी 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 यह पहले पिएगा या काम करेगा मैडम कॉफी कॉफी कैसी बनी है किक चड़ाना किक चड़ाना मतलब कॉफी अच्छी है ना अच्छी है देंकि मैडम थैंकि वेरी मूच नहीं रहे यह जल्दी से पत्ता डालना डालना आ है तुम लोगों ने इस लड़की को कहीं देखा है फिर मैडम बिल बिल एक दिन के लिए च्टेक करने के लिए सिर्फ सौ रुपए ही? बहुत कम है. यह सिर्फ कॉफी का ही बिल है मैडम. वाट? सिर्फ सिंगल कॉफी के लिए सौ रुपए है? हाँ मैडम. काम करने वाले ज्यादा लोग है ना? मेंटिनेंस लगता है. ज्यादा खर्चा है मैडम. मेंटें का? हाँ. ओ मेंटेंस? हाँ. इ कि तुम एंगलिश में बात नहीं करने के लिए कितना लोगे इसी क्तरफति हो ना तुम हिंदी सीखोंगे तुक्ता रहे गा साझ ही होग मांची पनाजी अरे मैडम है त्टाने पूह इसे में बात निया मिकलत आप था फैसा है Pack D I have the रुपे नमहा, सौ रुपयों को भी नमहा करता हूँ मैडम, मैडम, क्या है? मैडम, तो दुनों तक किसी भी गाउं में कहीं भी कली और फूल नहीं मिलेंगे पूरे फूल यहां उठा कर ले आये हैं इतने सारे फूल क्यों लाए? आपने तो कहा लाने के लिए? आज भागवान चिकन बना रही है, कोई फाइदा नहीं इस चिकन को खाना है, तो चार घूट पीना जरूरी है मेरी प्यारी भागवान, फिर आता हूँ, पीके थैंक्यों दिदी जीजा जी, क्याने से पहले निकल लो यहांसी बापरे, तो यह माजरा है कोई बात नहीं, इस चिकन गुणिया का राज मालूम करके रहूंगा अरे यह तो भूद बंगले में जा रहा है तुम होश्यार हो तो मैं टेड़ होश्यार हूँ, मेरे साथ होश्यारी बताऊगे दर्माजा कोलो, क्यों इतना लेट हो गया, अबे लेट क्या, जीजो को मुझे पर डाउट हो क्या, वो फॉलो कर रहे है यहां नहीं है, रास्ते में उन्हें भूद बंगले में लॉक कर दिया है, अब तुम लोग क्या करो के मुझे नहीं पता, लेकिन यह भूद बंगले के बाहर निकलने नहीं चाहिए बातरूम से भार ने आने देंगे, चाहिए उन्हें चाहिए मसा चखाते है में होल में बैठे जाए सा लग रहा है, बाहर जाने का रस्ता ही नहीं मिल रहा है असल में मैं कहां आ गया, क्यों फस गया, समय क्या हूआ मालूम ही नहीं पढ़ रहा है चिकन के लिए इतना तकलीफ प्रियम करता है उसे भी खत्म करना, यह एक आम बात है तो फिर इस बार चंद्रमुखी की चाह पूरती के लिए चौथा कौन किसका करेंगे हाँ, चंद्रमुखी के बाहर आने का समय हो गया है, चंद्रमुखी नर्बली का टाइम हो गया, इस अमावस्य की रात को चंद्रमुखी को नर्बली मिलेगा क्यों नहीं मिलेगा, अब मैं मिल गया हूँ ना, दिल धड़क रखके बाहर आ रहा है मुझे मर कर पांच साल हो गए, मुझे मरे हुए दो साल हो गए आज की एक रात के लिए चंद्रमुखी को दूसरे लोकेशन पर शिफ्ट करते हूँ हाँ इसका क्या करना है? मार देना, मार देना मुझे नहीं, इसे, मार डालू बुखी हाँ तेल में डाल दो, डाल दो मार दो मारे हाँ मैं पक्रत्वी काjak करते हुए मैं पक्रत्वी कर देना, मैं भुछी हाँ हाँ हुवँ वागगाँ तुम यहाँ हो टिम से पैसे निकाले गए हैं कोई मातुर में क्यों गई आपको है कंवा कौन है उसके साथ पता नहीं मैडम तुम वहाँ जाओ उस एरिया में च्छान मिन करके उसे पकड़के तुरन्त वापस ले आओ जाओ ठीक है मैडम जाओ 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 आपके इतनी खूबसूरत नहीं है आप रूकिया में साइकल लेकर आता है एए चल रहे बाबा उजर देखना सुपर है यार उस हिरोईन से तो यह हिरोईन बहुत जादा अच्छी है क्या लड़की है यार हाँ यार अरे एक्शन तो इतनी सुपर थी ना क्या बताओ सायद बच्ची को सिंगल ड्राइविंग की आदत नहीं है यारे चिडिया तो हमारे साथ भी आएगी ना क्यारे हिरोई क्या अभी बना नहीं हूं लेकिन बनना चाहता हूं मतलब यह तेरी हेरोईन और तू हीरो सुपर कॉंबिनेशन है बन विलन किदर है एक काम करते हैं भाई मैं विलन बन जाता हूं तुम थोड़ा सो कॉपरेट करना मैं तुमको किस करता हूं अवे हिरोई यार मारता होगा देखेंगे ना देखेंगे इव मारता है आजा आजा हूं काजा काज़िक हाँ तो इतनी चोटी सी बात के लिए एमोशनल की हो गया अरे नहीं यार चरीत्रा कहीं दूर से आकर हमारे साथ रहे रही है उसे सुरक्षित रखना ये हम लोगों की जिम्मेदारी है उसे कुछ भी हुआ तो मुझे बरदाश्ट नहीं होगा मुझे नॉलेज बहुत ज्यादा है इसलिए अब देखिए ना ये मंदिर क्रिस्ट के समय नंटीन नंटी वन में गजनी मुहम्मद ने बनवाया था गजनी मुहम्मद कौन अरे बप्रे बोलने में गल्की होगी लगता परिशानी तो नहीं होगी ना मैडम मैडम सुनिये सु सुरी गजनी मुहमद बोले तो आप लोग तेलगू में शिरी कुरुषने दे राय कहते है ना हैदराबद नवाब वैसे ही उसी ने तो इस शिवाले को बनाया है क्यारिक्टर मतलब कॉंट्रेक्टर आइसी लगता है तुम्हें हिस्ट्री की बहुत नॉलेज है या कारे न मंदिर जर्शन करने आएगा तभी पता चलेगा ना कि कौन से भगवान कहां पर है क्या पुजारी जी मंदिर में शीव भगवान कया, और राम भगवान कया, सब का माली के गाड़ is one ये सब राम राजय है कहकर श्री कृषन भगवान और श्री बगवान यहां पर रहता है देखो बैटी मेरी बात सुनो यह आडी एक्स बॉम से कुछ कम नहीं है लड़की को देखकर मुह में जो आ रहा है बख रहे हो विश्णु रूप शिव का ही रूप है शिव का रूप विश्णु का ही रूप है यह सब आप नहीं समझवाओगे तुम्हें हिंदी के सेवा इ इस लड़की को यहां देखा है नहीं भाई नहीं देखा चल जा तुम हो ना बस है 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 हेलो है इस लड़की को देखा है कहीं नहीं साम नहीं देखा एह देखो ना जाइंट विल में बैठते हैं अभे आम यह लड़की दूलने यह एंजुआ करने नहीं वैसे नहीं भाई उपर से देखेंगे तु लड़की कही नीचे दिख जाएगी तुम्हें डर लग रहा है कि चलो ना भाई क्या दग तुम्हें तुम्हें चलो अरे आव ना भाई दो दोर्व मतना बाई अरे रुख ना चलो कि जो अब आ चरी दरो हम निचे आगे हैं अरे आके खुलो अभे विचे कर आ रही है गया चलो ना चलो ना भाई मजा आएगा अरे रुख ना जल्दी चडिया ना भाई अब रुको यही बेटो ना पानी लेकर आता हूं इए यह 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 बनके तो फुरह रहे हैं जर्ड हाई यहां लड़के ते कहां गई देखा नहीं सर चरित्रा यह तो धी तुझा नहीं तुझा नहीं नहीं को देखा है! कौना तुमुलब कि बेना लाइट जला ऐसे क्यों बैठी हो मेले से मुझे बता ही बेना क्यों चली आई मैं कितना डर गया था पता है वो लो कौन है उनकी गाड़ी खारब हो गई है रात को रुकने के लिए जगा चाहिए इसलिए दे दिया हूं जिन्हें जानती नहीं उन्हें जगा क्यों द ठीक है अगर डर लग रहे तो मैं बहार सो जाता हूं तूं मंदर सो जाना ठीक है ना कि मुझे चलो इस चलो पाई कि अ कि तब का श्वाट करें कि एप हुआ है अरे ऐसा क्या हुआ कि वो बगैर बता अचे लीगेई वो में पूछ कर आए थी जो हम से कहकर जाएगी अच्छा थाक हमारे क्षड्चा कितना हुआ और पैसा क्ता मिला और हमने जो खर्चा किया है उसका बिल केतना हुआ पता पचास हजार हो गये और पचास हजार हुए तो मैं हैदराबाद जगर हीरो बन सकता हूँ यार अरे भाई पचास हजार अब हम बिन्दी जल्दी पचास हजार लाएंगे कहां से वही तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है यार कार्थिक क्या हुआ नेन नहीं आरी नहीं दिदी अगर मन दुखिय हो तो आखों में नीन नहीं आती आओ ये लो ये गहने रख लो दिदी माने मुझे दिये थे अगर ये तुम्हारे काम आगे तो मा की आत्मा को शांती मिलेगी और मुझे संतोष इस तरह से क्या देख रहे हो मुझे पूरा यकीन है कि हमारा कार्थिक हीरो बनेगा दिदी तू ज हमारा बेटा बना चाहूंगा मैं है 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 जाके मंदिर पर टूड़ो है है मुझारी इस लड़की को देखा है देखा हूं कहां बॉल कहां देखा अभी कुछ देर पहले यह लड़के हमारे गाओं के एक लड़के के साथ मंदिर आई थी वो दोनों कहां है बेहन जी आप बिल्कुल मड़री है बेहन जी हम आपसे कुछ बात करने आया है क्या बात करने है यह सारे खेत कार्तिक हैं कार्तिक आपका कौन है कि मेरा भाई है आप लोग कौन हो हम कार्तिक के फ्रेंज से बहेंजी कोई बतूर से आये हैं वो कोई बतूर आता है तो हमसे मिलने जरूर आता है और हम खेत खरीदना चाहते हैं उसने कहा था हमारे गाव आएंगे तो अच्छा खेत दिखाऊंगा इसलिए आये हैं हम लोग से पहले तो मैंने कभी नहीं देखा है यह लिजे यह सब पैसे आपको काम आएंगे ले ले भाईया आप जब हाईदराबाद से वापीस आएंगे ना तो मैं जिस तरह हीरो को सलाम करता हूं ना उस तरह आपको भी जरूर बनूंगा ठीक है छोटू मैं जरूर बड़ा हीर इंगे हैं जलता हूं मैं बीच बीच में फोन करता हूं का अबाए आप अबाही है आप अब है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करतिक क्या करतिक तुम अभी तक घर वापस नहीं आए यहां क्या कर रहे हो क्या होगा करतिक मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अकेला हो गया हूँ ऐसा महसूस हो रहा है कि मैं जीवन में हार किया हूँ ए ऐसा क्यों कह रहे हो तुम्हारे साथ मैं नहीं हूँ क्या क्या होगा कार्टिक क्या कार्टिक इतनी छोटी सी बात पर इतना दुखी होने से कैसे चलेगा मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने लक्षे को हासिल नहीं कर पाऊंगा ऐसा क्यूं सोच रहे हो कार्टिक आज की बड़े-बड़े स्टास ने भी शुरुआत में बहुत तकलीफें उठाई है हर तरह की बेज़ती सही है उन्होंने देखो कार्टिक शर्म हैसूस करने वाले बेज़ती बरदाश नहीं करने वाले जिंदगी में कुछ नहीं पा सकते अगर तुम्हारा मकसद जिंदगी में सच में हीरो बनना है तो तुम्हें भी उतनी तकलीफें उठानी पड़ेंगी तो मैं एक छोटी सी बात बताती हूँ भगवान के मंदिर में रखा एक पत्थर एक दिन भगवान से पूछने लगा तुम भी पत्थर के बने हो और मैं भी पत्थर हूँ फिर हर कोई मुझे अपने पैरों तले कुचल कर तुम्हारी पूजा करता है ऐसा क्यों तब उस मूर्ती ने कहा पागल हथोड़ी से मुझ में भी बहुत सारे छेट करने के बाद मेरा ये रूप बना कर लोग मेरी पूजा कर रहे हैं तुम ही सोचो कार्तिक उस भगवान को भी इतने कश्ट उठाने के बाद इज़त और अपनापन मिला है तो फिर हम इंसान क्या चीज है कार्तिक जहां तुम्हारी बेज़ती हुई है वहीं तुम्हें इज़त और शोहरत कमाना है आज नहीं तो कल तुमने जो सपना देखा है वह सपना जरूर पूरा होगा थैंक्स चित्रा चलो कार्तिक मैडम इफ यू डोंट माइड आपके दोस्के कॉम्बेनेशन स्टिल्स के लिए आपको कॉपरेट करना चाहिए ना मुझे मैडम प्लीज मैडम कर ट्रिक्स कुछ नहीं साब क्रेटिविटी है नजदीक आओ और नजदीक आओ कर दो कर दो नहीं जानता क्या सिनेमा में चांस के लिए हो ना देखो ब्रदर टेंट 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 थर्टी एर का इक्स्पियंस है ऑफिस का चक्कर लगवाते हैं लेकिन लोग चांस नहीं देते हैं क्या दर्.' अफिस ग के चक्कर लगाते हैं। लेकिन चांस नहीं मिलेगा। चलो निकलो यहां से यह उठाकर बाहर भं़ेग दो। करोूं तरुशता नमस्ते पाले डायलोग बोलोؑ इसे नहीं पौराणी के स्टा razor में डायलोग बताओ आहाँ अ में कितने पादलू मुझे मालूम नहीं है डुस्रा आरे छिर्मा लेओ ये अफ्याइव अश्या अश्यां निकाल जू परवा निए मेरी तिकाना यार नहीं सरा किरूगाना तु है इसे फार निवा निकालो प्रवा निकालों प्लीज मनी बास वे लिए अचे क्वार नीकालों सब्सक्राइब अच्छ अ सर मैं अपना सब को छोड़कर यहां पर आए और आप मुझे बाहर निकालोंगे तो मेरे सपने कैसे इसा मत कीजिए सहर आप अच्छ है अच्छ है न तर आप अच्छा किया न अरे इतनी देर से तुम अट्टिंग कर रहे थे यह ओकी? ना नो क्यों? यह नो है दो तुम भी नो वो मतलब नहीं है ओक बोल्ले काम मेरा है तो अब बोल रहा हु मैं तुम मेरे लिए ओकी हो चीयक रिए कर जाओ ओकी हूँ ओक्यों? ओक्यों? येए याह वह तो जो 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 क्लामेक्स में भी जीत कर दिखाऊंगा क्या बात है बोल मेडाम लड़के का पता चल गया वो इधर यह कुड वो जहां भी जाते उसका फॉलो करो ओके माम उस पर कड़ी नजर रखना किसी भी हालत में मुझे वो चाहिए आइटम भेज्यों को बला सा क्या हुआ मास्टर अर्जन उलिक्स में कार्थिक कैसे हो तुम कार्थिक दिदी आपके लिए शुब समाचार है मुझे रोगा कार्तिक हीरो बन गया है बात कीजिए न थी पिता जी शायद नाराज में उन्हें बताए बखेर महां से चला गया लेकिन और जब भी मैं उस गाओं में आऊंगा तो उनके चरणों में गिरकर उनसे ख्षमा मांग लूँगा दीदी कार्ति पीटा जी आप अरे बेटा तुझ पर तेरा बाप अपना अधिकार समझ कर रही तुझे डाटा करता था तुम्हारे मन में क्या है जान नहीं पाया मैं अरे मुझे माफ कर दे बेटा पिता जी आप ऐसी बाते मत कीचिए तुझ बहुत बड़ा हीरो बने गरे तुझे अपने कंदों पर उड़ा कर मैं सारा गाओ घुमूंगा बेटा आपने इतना कह दिया बहुत हो गया जब आपका आशिरवात मेरे साथ है तो मैं बहुत कार्टिक क्या हुआ मैं हीरो के लिए सिलेक्ट हो गया हूँ याहू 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 कार्टिक मीचत्रो कॉंग्राइट्स चलो चित्रा चित्रा लिए जख याहू याहू वग्या है याह याहू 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 यह जोड़ दो कातिक- को चुछ चला माद चल्ट कातेक- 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 जब रहे करें कि कहां ले जा रहे हो लड़की को तूने इसके साथ बहुत खेला मौस इसके साथ आप होली खेलेंगे चल बाजो मैं तुस्से पूछ रहा हूँ और तू होली खेलने की बात कर रहे है हुआ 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 हु काचिक! काचि! काचिक! काचिक! का टीं! अ! का टी! हुआ! का टीं! का टीं! का टीं! कार्टे, कार्टे, उटो कार्टे कार्टे, अला आदे पापा, पापा, अला आधे इसका एक्सिडेंट में गुजर गया तुम इतनी जल्दी उब भी एयरपोर्ट से डारेक्ट इज़ें hasi मैंने जब उसे पहली बार देखा, बहुत ही बत्तमीज लड़का था और मा, उससे मेरी शादी करने लिए जादी करने लिए तुम कहां से आये हो? मलेशिया से ये जेल से आया हूँ तुझ जैसे खोटे सिक्वे को मैंने लाखों खर्च करके जेल से छुड़ाया तुम जानते हो मैंने ऐसा क्यूं किया? किसलिए दीदी? इस लड़की से तुम्हारी शादी कराने लिए सच में? दीदी, तुम्हारा प्लैन सूपर है दीदी तो सुन इसके बाप ने विल में एक पॉइंट लिखा है उसके शादी होने के बाद उसके दूले को सारी जायदाद मिल जाएगी ऐसा लिखा है उसमें उसके शादी के बाद वो सारी जायदाद लेकर यहां से चली गई तो क्या मैं यहां बैट कर भुटे सेखती रहूंगी और अगर उसकी शादी ली मैं तुमसे कराऊं मतलब माह नहीं यह जूट है सच है इस बिली ने सच कहा माँ जब मैं बहुत छोटी थी और खाना खाने से मना करती थी तो आप समझा समझा कर मुझे खिलाती थी सखी माँ ऐसा प्यार दिया लेकिन आपके अंदर इतना जहर भरा हुआ होगा मैं सोच भी नहीं सकती थी नहीं मा मैं यह शादी नहीं करूंगे और नहीं दूसरा कोई रास्ता नहीं है इस घर में जो सारे लोग हैं मेरे ही आदली है पुलिस पुलिटीशन कोई भी तुम्हारी साहता नहीं कर सकता मेरी पहुंच कहां तक है तुम्हें पता है ना जल्दी से तैयार होके नीचे आजाओ हम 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 है चित्रा तुम आ गई आ इस शाधी के ड्रस में कैसे लग रहा हूं अच्छा लग रहा हूं ना शाधी का दिन आ गया है ना मेरी शाधी है मेरी शाधी है मा का सारा प्यार एक नाटक था यह मालुम होने पर मैं उस घर में रुकी नहीं और वहां से बहाग कर चली आई रुप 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 शाहां जा रही है परिशानी में घरी लड़की की मदद के लिए बहुत से हाथ आगे आते हैं लेकिन उन में से बहुत से हाथ जुर्म करने वाले मर्दों के ही होते हैं मैंने तुमसे जूट कहा था कि मैं इस गाउं में रिसर्च करने के लिए आई हूँ रात बहुत हो चुकी है कल सुबह मेरी शूटिंग है मैं जाकर सोचाता हूँ गुड़नाइट मैं अगर किसी को पसल नहीं करती हूँ तो उनकी खुर्सी पर नहीं बैठती हूँ ए मारुदा आया जी मैडम इज़त ना देने वालों से मैं बात नहीं करती नौकर के द्वारा बात करती हूँ ये बता दे इसे वो लड़की कौन है उसके पीछे कौन-कौन है ये जाने बिना एक ज़वान लड़की को अपने घर में पना देने वालों को मैं भला कैसे इज़त दे सकती हूँ एए अंदर जाकर देखो और उसे घसिट कर मेरे सामने लाओ जाओ एह यहां से अगर कोई हिला तो अच्छा नहीं होगा अगर मैंने आवास दीना तो यहां के कॉंप्लेक्स के सब लोग तेरी हड़ी पसली तोड़ देंगे तुम सिर्फ कॉंप्लेक्स वाले को चालती हूँ मेरी पॉंच कमिशनर तक है देखना है कमिशनर सर मैं गोल्टन फैक्टरी से जया लक्षमी बोल रही हूँ यहां पर एक औरत ने मेरी बेटी को जबदसी बन करके रखा है दो कॉंस्टेबल को भेजो उनके दो दंडे पढ़ेंगे न तो अपने आप बोलने लगेगी मैंड़ जरह उस औरत को फोन दो वन मिनिट तेरा यम राज बात करो हां बोलो न भाईया कैसे हो बैन तुम हां भाई मैं बोलो न हूँ तुम तो ये गुंडों को इंकाउंटर में खतम करने वाले हो ना और मेरे यहां भी दो तीन गुंडे घुसाये हैं ऐसा क्या? चार पाश पुलिस वाले यहां पर भेज़ते हैं पूरी तैयारी के साथ वह भाग गए है यह लोग तुम्हारे यम्राज की दीदी हूं कार्तिक मैं रेडी हूँ तुम रेडी हो? कहां जाने के लिए क्या कार्तिक तुम फर्स टाइम एक्टिंग करने जा रहे हो मुझे शूटिंग देखनी है कोई ज़रूत नहीं है लेकिन क्यों कार्तिक? तुम घर से बाहर नहीं जाओगी शूटिंग देखने के लिए भी घर से नहीं निकलोगी मुझे समझने की कोशिश करो मुबारक मैं कुछ भी करता हूं कभी भी करता हूं तो डिफ्रेंग सोसता हूं क्या सर इतना डिफ्रेंट है? लव हो या जंग हो वा अहा सूपर टाइटल सर टाइटील नहीं है भाई सिनेमा है वान चू छी फूर ओके ना सर? ओके सर मास्टर ने दस डांसर्स के लिए काहा था एक डांसर कम पड़ रहा है मास्टर क्या बोलेगा पता नहीं कोई बात नहीं रहे जो लड़किया शूटिंग देखने आई थी उसी में से एक डांसर बना दिया सर मुहूरत में आप आच मिनट ही बचे है अरे एक मिनट अभी रुको मैडम अभी नहीं आए मैडम आकरके स्विच आउन करेगी तभी शूटिंग शुरू होगी सर कौन है वो मैडम? अरे वो मैडम हमारे लिए लक्षमी देवी जैसी है उस मैडम ने हमारी फिल्म का आंद्रा असीडी निजाम औगेरा के सारे राइट्स ले लिए इतना ही नहीं वो मैडम हमारी फिल्म में फाइनेंस भी कर रुकी है नमस्ते मैडम आईए अपने शूब हातों से कैमरा आउन किजिए अब शुटिंग शुरू करते हैं मैं यह कैमेरा आउन करने को बोलू तो मेरी कंडिशन याद है ना याद है मेडम कार्तिक यहां आओ सर कार्तिक मैंने कहा था ना मेडम यही हमारे फिल्म का हीरो मैंने जो तुमको बताया था ना वही है यह मैडम जी नमस्ते मेंडम हम मेडम जी तुमसे कुछ परसनल बात करना चाहती है मेडम जी तुम्हारी ये हाइट ये कलर ये फिजिक एक हीरो में जो कुछ चाहिए वो सब अविलेबल है थैंक्स मेडम लेकिन तुम्हारा सपना पूरा होने में एक छोटी सी अडचन अडचन कैसी अडचन ये बता रहे अरे सुन टाइम वेस्ट करना मुझे पसंद नहीं है इसे लिए डाइरेक्ट मुद्दे पर आ रहा हूं तुम्हारे पास एक लड़की है चित्रा वो लड़की हमें चाहिए अगर तुम्हें हीरो बनना है तो उस लड़की को हमारे हवाले करना पड़े अगर तुम ये काम करोगे तो हम तुम्हें परेशान नहीं करेंगे और तुम हीरो बन जाओगे ए प्रडिसर बताई से बिचारा बच्चा क्या क्या सोच रहा है उसे सही सला दे इस बात पर उसकी लाइफ ही नहीं तुम्हारे सिनेमा का भविष्य भी टिका है अभी क्या सोच रहे हो बेटा लड़की मैडम के आवाले कर दो अरे मान लो या नहीं तो फिल्म से बाहर हो जाओगे मैठम वो मान जाएगा आप बात कर लिजे आयो सर्थ अच्छी तरह से सोच लो एक बड़ा हीरो बनकर गावला उठना है या फिर सिर्फ एक लड़की के साथ वापस गावला उठना है सोच लो अगर वो पुलिस कंप्लेन करता तो पुलिस वाले इसकी खाल उतार लेते हैं अगर तुम्हारा मकसद जिंदगी में सच में हीरो बनना है तो तुम्हें भी उतनी तकलीफे उठानी पड़ेंगी सिनेमा का भूत अभी नहीं उतरा है क्या आज नहीं तो कल तुमने जो सपना देखा है वो सपना जरूर पूरा होगा थैंक्स चित्रा चलो कार्दे क्या हुआ इतना क्यूं सोच रहे हो तेरे एक मार में दो टुकडे करूं या मार मार के तिरा कीमा बनाओं एए औरत की जायदात को नाग बनकर डसने वाले लफंगे तुस्से क्या बात करनी है तुबे सँन चित्रा को किसे भी हालत में मैं तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा जानते हो क्यों चित्रा मेरा प्यार है चित्रा को मैं अपने जान से भी ज्यादा चाहता हूँ चित्रा के लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ और खून की नदियां भी भा सकता हूँ हमें ना कहने का अंजाम जानते हो तुम क्या कर लेगी तु पैसो के लिए अपनी बेटी जैसी लड़की की बली शैतान के हाथों दे रही थी छी, नीच औरत है तू तेरी जैसी औरत से मैं डरू अगर मेरे प्यार पर तेरी परचाई भी पड़ी तो तेरे टुकडे टुकडे करके कुट्टों को खिलाऊ लट्च में चलकर हमारे पास आई है यह लिजे यह सब पैसे आपको काम आएंगे तो मैं जिस तरह हीरों को सलाम करता हूं न उस तरह आपको भी ज़रूर बनूंगा च्छोटू तुझे अपने कंदों पर उठागर न सारा गाउं घुमूंगा बेटा मुझे पूरा यक्कीन है कि हमारा कार्टिक हीरो बनेगा चित्रा चित्रा अज मैं बहुत घश्यू चित्रा सुबा बहुत अच्छे जूटिंग हुई असल मैं कोई कारेकटर अपनी जगह से नहीं हीला मैंने प्रद्टींसर डाेक्टर यूनीट का हर मेंबर मेरे एक्टिंग देकर तालिया भजाने लग गया था अरे शह सीन क्या है मैं तुम्हें समझाता हूं तुमने सुना नहीं था ना सीन क्या है कि हीरो जाकर हीरो इंसे कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं तुम हीरो इन हो ओके ना मैं हीरो हूं मैं तुम्हारे पास आकर मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ इतने दिन हम दुनों साथ रहें पिर भी मैं तुम्हें बता नहीं पाया अगर आज मी नहीं कहा तो जीवन में फिर कभी नहीं कह पाँगा इसलिए आज मेरा कहना बहुत जरूरी है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ I love you I love you, Chitra I love you, I love you, Chitra Kartik Sorry, कुछ ज्यादा ही ओवरेक्ट हो गया Director साब ने कट कहा तो सारे लोग जोर-जोर से क्लैप्स बजाने लग गए सभी लोग मेरे पास आकर बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा किया सूपर एक्स्टरावडिनर एक्ट है कहने लग गए सब लोग मेरे फैंस बन गए है तुम जाती हो, Chitra मेरे 20 सल के आशा पूरी होई मेरे मा के आशा पूरी होई, Chitra मेरे बहन की ख्वाइश पूरी होगी मैंने चोचा हों मिल गया, मुझे चोचा हों मिल गया कार्टिक वो खोशी बरदाश नहीं हो रही है ना कि अज़ के हो कि अज़ मेरे हलो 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 कौन है अरे कार्थिक तुम्हारी आवास को क्या हुआ क्या बात है आँखों से देखा हुआ हर सबना जान सच नहीं हथा यह बात मुझे आप समझ में आई है देदी आप समerv हरो कि मैं बड़ा बंढ रहा हुकि अलेकिन शकले मैं अने केसे बीकाम कर नहीं है कैसा मुझे लग रहा है अब मैं गाँ आकर अपनी सुरत कैसे दिखाऊ दिदी अब मेरी चुआ हाला था मुझे समझ में नहीं आ रही है मैं हार गया हो दिदी कार्थिक चित्रा मुझे खुशी बरदाश्ट मुझे सब मालूम है कार्थिक मैं शूटिंग देखने आई थी कार्थिक कार्थिक तुम्हें मा पसंद है या सिनेमा पसंद है मा को सिनेमा पसंद है कार्थिक तुम दीदी को चाहते हो या सिनेमा को चाहते हो मेरी दीदी को भी सिनेमा पसंद है कार्थिक तुम्हें मैं पसंद हूं या सिनेमा पसंद है तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया चित्रा हम कल सुबह होते गाउं चले जाएंगे चित्रा चल रही हो ना कैसे हो गया कार्थिक ये सब तुम क्या कह रही हो 20 साल के अपने हसीन सपने को दौलत के लिए छोड़ कर आया हो ना तो मैं तुम पर कैसे भरोसा कर लिए कार्थिक तुम मुझे अपने गाउं में किसी के बंगले में रखकर ना जाने कितने जुट बोलकर मेरे बासे पैसे वसूल करते रहे लाख रुपए के लिए बड़े बड़े नाटक करने वाले तुम करोडों की मेरी जागीर के लिए त्याग का ये नाटक तो आसानी से कर सकते हो तो कुछ ही दिन हम साथ रहे और तुम्हें मेरी दौलत पर इतना लालच आ गया फिर बीस साल से मुझे पाल पोस्कर बड़ी करने वाली मा अगर लालच कर रही है तो उसमें गलत क्या है इसलिए मैं अपने घर वापस जा रही हूँ मेरी मा अगर चाहती है तो मैं सत्या से ही शादी करूँगी ठीक है चलो कहां मैं खुद तुम्हें तुम्हारे घर चुड़कर आता हूँ चलो मैं आती हूँ कार्थिक रुए रे दिल मेरा छुट रह प्यार मेरा तेरे बीना कैसे जीएगा दिल ये नादा बीते पल बुलो ना साथ जो गुजर तेरे बोलम हे प्यार भरे बुचाहत तेरे ओ दिन नाएंगे अब तेरे बिना हम ना जी पाएंगे होके जुदा मेरे हमदम चाहत है तेरी सची मुश्किल है अब तुझ से दूर रहना आज अगर नित्या वापस आ जाए तो उसकी सारी जायदात में अपने नाम करवा लूँगी वो कुछ नहीं कर पाएगी अइसा आप चाहेंगी तो आपके भाई से शादी करेगी फिर क्यों अपने नाम पे करना है नित्या मेरे भाई से नफरत करती है फिर भी मेरे भाई से शादी करने के लिए तैयार हो गई क्योंकि उस लड़के को हीरो बनाने के लिए अगर वो लड़का हीरो बन गया तो मेरे भाई को छोड़के ये नित्या उसके पास नहीं जाएगी क्या गैरेंटी है अब आप क्या करेंगी जिस फिलम में वो लड़का हीरो बना है मैं उसे फाइनस नहीं करूँगी मैं तुम्हारे में नहीं रह सकती कार्थे तुझा बता था मेरा प्यार तुमें खीच लाएगा आई लाव यू चितर आई लाव यू आई लाव यू कार्थे आई लाव यू खतम कर दे से कार्थे चोड़ा मुझे चोड़ा कार्थे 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 कार्टेक, ऊदे लेकर आ यहां कार्टेक, कार्टेक चलो कार्टेक चलो कार्टेक करतिक यह तुम्हारा जीवन बर्वाद करना चाहते थी करतिक जिस तरह तुम्हारी दीदी ने तुम्हें अपने बच्चे की तरह संभाला है ना वैसे ही इन्होंने भी मुझे बड़ा किया है मुझे अपने हाथों से निवाले खिलाए है उसी मा को मैं अपनी आखों के सामने ही नहीं करतिक चित्रा मानती है उन्होंने गलत किया लेकिन उसका बदला हम उनसे कैसे ले सकते हैं नहीं करतिक सुन रही हो ना तुमने इसे कितनी हानी पहुंचाई लेकिन अब भी तुम्हारा अच्छा ही सोच रही है इसे प्यार कहते हैं तुम्हें चित्रा नहीं उसकी जागीर चाहिए और चित्रा को मां का प्यार चाहिए मुझे सिर्फ चित्रा चाहिए सिर्फ चित्रा ही चाहिए म सुनो बेटी माँ मुझे माफ कर दो न बेटी ऐसा मत कहिए माँ मेरे सुवार्थ से ज्यादा तुमसे प्यार मौबबत से रहने में ही संतोश है यह मुझे अभी समझ में आया बेटा माँ वान बाई वान टेक वान क्लाप एक्शन आज मुझे यह समझ में आ गया के अपनी किसमत बनाना सर्फ अपने ही हाथों में होता है शॉट ओके वान बाई वान झाल झाल